सुशांत सिंह के केस में ड्रग्स को लेकर तो खुलासे और चर्चाएं हो ही रही हैं, लेकिन सुशांत सिंह की मौत के बाद बॉलीवुड पर वंशवाद यानी नेपोटिज्म को लेकर भी एक आंदोलन सा शुरू हो चुका है। अब इसी को लेकर जल्दी ही शुरू होने वाले बिग बॉस सीजन 14 को Boycott करने की मांग की जाने लगी है। दरअसल मॉडल से अभिनेत्री बनी सोफिया, जो कि बिग बॉस सीजन 8 का हिस्सा भी रह चुकी हैं, उन्होंने बिग बॉस के इस सीजन को लेकर लोगों से Salman Khan और बिग बॉस का बहिष्कार करने की मांग की है। बिग बॉस सीजन 14 में आने वाले कंटेस्टेंट्स के नाम हालांकि अभी रिवील नहीं किए गए हैं, लेकिन एक नाम चर्चा का विषय बना हुआ है और बताया जा रहा है कि इस साल का बिग बॉस के पहले कंटेस्टेंट का खुलासा हो चुका है। ये नाम है जान Kumar sanu, जो कि प्रख्यात सिंगर Kumar sanu के पुत्र हैं। सोफिया का कहना है कि हमने पिछले दिनों देखा है कि सुशांत सिंह राजपूत के साथ क्या कुछ हुआ है, उसे लेकर हम लगातार वंशवाद की लड़ाई लड़ रहे हैं और ऐसे में बिग बॉस में फिर एक स्टार किड को जगह देना गलत है। इसी वंशवाद के कारण हमने सुशांत सिंह राजपूत को खो दिया। उन्होंने एक वीडियो जारी करते हुए बताया कि बिग बॉस को इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि बाहरी दुनिया में क्या कुछ हो रहा है। जब मैं बिग बॉस का हिस्सा थी तब मेरे साथ बुरा व्यवहार हुआ था। मैं हर उस महिला के साथ खड़ी थी जिसकी कभी सुनी नहीं जाती थी, जिनके साथ बुरा बर्ताव किया जाता था। उसी प्रकार से इस वक्त सुशांत सिंह हर उस इंसान का नेतृत्व कर रहा है जो वंशवाद का शिकार है। अब आपके ऊपर है कि आप सुशांत सिंह का समर्थन करते हैं या नहीं, और अगर करते हैं तो बिग बॉस को Boycott करें। आखिर में उन्होंने कहा कि किसी को स्टार बनाने की शक्ति Salman Khan में नहीं है, किसी भी एक्टर को स्टार जनता बनाती है। सुशांत सिंह की मौत के बाद वंशवाद का मुद्दा बड़ा हो चुका है। इतना ही नहीं, इस मौत को Salman Khan से जोड़कर भी देखा जा रहा था। ऐसे में Salman Khan पहले से ही लोगों की रडार में हैं। ऊपर से सोफिया का यह बयान बिग बॉस और उनके लिए मुसीबत खड़ी कर सकती है। इसी प्रकार की तमाम जानकारियों के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।